हाय दोस्तों, तो आप सभी को खाने का तो काफ़ी शौक़ है, तो आज मैं ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ कि अगर आप इस रेसिपी को बनाएंगे तो आपका मन भी खुश हो जाएगा और बहुत ही बढ़िया ये रेसिपी है। एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, सभी को बहुत पसंद आने वाला है, चाहे वो बड़े हों चाहे छोटे हों। ये रेसिपी आप सभी को बहुत पसंद आएगी, एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मैं Renu आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपके अपने channel Renu the kitchen channel पे। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल ले लिया है। बाउल में मैंने मैदा ले ली है। इसमें मैंने लगभग एक कटोरी मैदा ले ली है। इसमें मैंने ऑयल डाल दिया है। जो हम बना रहे हैं उसके लिए क्रिस्पी होगा, इसलिए इसमें हम तेल डाल रहे हैं और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। फिर इसको अच्छे से पहले तो हम मिक्स कर लेंगे। जो नाश्ता बना रहे हैं उसके लिए इसमें थोड़ा सा ऑयल डालना ज़रूरी है। फिर इसमें पानी डाल के आटे को हम गूँथ लेंगे। जैसे आटे का डो होता है उस तरीके से हम आटे को गूँथ लेंगे और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के हम आटे की गुमकी लगाएंगे इस तरीके से। तो यहाँ पे ये देखिए आटा हमारा रेडी है। तो इसको हम ढक के रख देते हैं कम से कम पंद्रह बीस मिनट के लिए, जब तक हम आटा सेट हो रहा है स्टफिंग बना लेते हैं अपनी। तो यहाँ पे मैंने पैन रख लिया है। पैन में तेल डाल के तेल गरम हो गया है तो इसमें मैंने डाल दिया है जीरा। जीरा कड़क चुका है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ गार्लिक। गार्लिक को मैंने छोटे छोटे कट कर लिए थे। फिर इसमें मैं डाल रही हूँ प्याज। एक प्याज थी उसको कट कर ली थी मैंने। आप सभी को खाने का तो शौक़ काफ़ी होता ही है, तो इस तरीके से इस चीज़ को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सभी को बहुत पसंद आएगा। मेहमान आ जाएं या आपका कुछ बढ़िया खाने का, मज़ेदार खाने की कुछ इच्छा हो रही हो। और ये है शिमला मिर्ची, जो मैंने इसको भी कट कर ली थी। शिमला मिर्ची डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को हम मीडियम टू हाई रखेंगे इस टाइम पे। और इस पर हम डाल देंगे गाजर। एक गाजर कट करके रखी थी।
Hi friends, you are.
फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे इन सब्जियों को हम अच्छे से मिक्स कर लेना है। फिर इसमें हम डालेंगे कॉर्न्स। कॉर्न्स डालने के बाद भी इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों आप सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन बटन ज़रूर दबाइएगा। बेल आइकन बटन दबाने से मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगी आप लोगों पे पहले पहुँच जाएगी। तो यहाँ पे अब मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर। तो यहाँ पे बच्चे खाएंगे तो इसमें मैं थोड़े मिर्ची का हिसाब रख रही हूँ। अगर आप थोड़ा चटपटा स्पाइसी खाना चाहते हैं तो इसमें एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाल लें और चिली फ्लेक्स भी डाल लें। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें मैं नमक डाल रही हूँ। इसमें मैं चिली फ्लेक्स ऐड नहीं करूँगी क्यों यहाँ बताया मैंने आपको जैसे कि बच्चे खाएंगे, इसलिए मैं इसमें चिली फ्लेक्स नहीं ऐड कर रही हूँ। थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाला है और ये डाल रही हूँ मैं ऑरिगेनो।
ऑरिगेनो डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और गैस की फ्लेम को मैंने बताया जैसे कि मीडियम टू हाई रखेंगे। इसमें मैंने डाल दिया है ब्लैक पेपर आधी चम्मच। फिर इसके बाद हम डालेंगे टमाटो केचप। टमाटो केचप डालने के बाद इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे सोया सॉस। फिर इसको हम बढ़िया सा मिक्स कर लेंगे। इसको मिक्स करने के बाद अच्छी तरीके से तो यहाँ पे ये देखिए थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे हम और इस टाइम पे गैस की फ्लेम को हम हाई कर देंगे। और फिर इसमें ये पानी हमारा अच्छी तरीके से इसमें पक जाएगा तो फिर हम इसको बंद कर देंगे। तो इसको थोड़ा सा और पानी ऐड डाल कर डाल दिया है हमने, ऐड कर दिया है इसमें। और इसको अच्छे से जो स्टफिंग को है हम इसमें भून लेंगे अच्छे से। तो यहाँ पे देखिए पानी बिल्कुल अच्छे से इसमें सूख गया है, बिल्कुल भी पानी नहीं दिख रहा है। तो यहाँ पे ये देखिए अच्छे से हमारी स्टफिंग बन के रेडी हो चुकी है। तो गैस की फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे। फिर इसमें हम डालेंगे चीज़। गैस की फ्लेम को ऑफ़ करने के बाद इसमें हम चीज़ डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको ठंडा करने रख देंगे। फिर उसके बाद हम बनाएंगे अपनी रेसिपी। तो यहाँ पे देखिए ये आटा सेट हो चुका है। इसके हम हम एक अच्छे से आटे को सेट कर लेंगे। फिर एक लोई तोड़ लेंगे इसमें से हम। अब इसको हम सूखा आटा लगा के बेल लेंगे, जैसे हम रोटी बेलते हैं उस तरीके से। इस तरीके से हमें बेल लेना है। बहुत ही इजी है, तो आप लोग इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर एक बार बनाएंगे तो इसी को बना के खाएंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हम नाइफ़ की सहायता से कट लगा देंगे, बगल से साइड से इसको काट लेंगे और जो ये डिब्बे शेप आकार में हम इसको रखेंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो दूसरा भी हम इसी तरीके से रेडी कर लेंगे। एक लोई लेंगे, उसको बेल लेंगे और इस तरीके से कट करके रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए दूसरा भी मैंने बेल लिया था। अब दूसरा भी हम इस तरीके से कट कर लेंगे चारों तरफ से और फिर इसके ये कोने हैं उसको हटा देंगे। तो ये दोनों रेडी हो चुके हैं। ये देखिए इस तरीके से। फिर हम इसमें जो स्टफिंग हमारी ठंडी हो चुकी है उसको इसमें इस तरीके से रख देंगे। ये देखिए इस तरीके से। फिर इसमें हम थोड़ा सा पानी लेके जो इसकी साइड्स हैं इसमें पानी लगा देंगे बगल बगल में।
यहाँ पे हमने इसमें चारों तरफ पानी लगा दिया है। ये दूसरी है, इसके ऊपर हम इस तरीके से इसको रख देंगे, ऐसे इसको इस तरीके से दबा देंगे, जिससे जो ये हमारा रेसिपी है वो खुले नहीं। इस तरीके से हम इसको दबा दिया है। अब जी इस तरीके से इसको जो ये एक्स्ट्रा बचेगा उसको हम कट कर लेंगे। ये इस तरीके से हमने इसको कट कर लिया है और कांटे की सहायता से हम इसमें डिज़ाइन दे देंगे। ऐसे हमें इसमें डिज़ाइन दे देना है। वहाँ पे हमने कढ़ाई रख दी है, तेल भी हमारा गर्म हो रहा है। गैस की फ्लेम को हमें मीडियम टू हाई रखना है। तो ये देखिए दूसरा भी अब हम सभी को इस तरीके से बना के रेडी कर लेते हैं। यह तेल अच्छा गर्म हो चुका है हमारा, तो इस नाश्ते को हमने इसमें डाल दिया है। तो यहाँ पे ये देखिए सिक रहा है। ये जो हमने दूसरा भी बनाया था उसको भी हम इसी में डाल देंगे और फ्राई करेंगे इसको। तो देखिए इसको हम पलट लेते हैं अब। देखिए कितना बढ़िया हमारा ये फ्राई हुआ है, एक साइड कितना बढ़िया खुशबू आ रही है। तो दूसरा भी हम इसी तरीके से इसको पलट लेते हैं। ये देखिए अब दोनों तरफ हम इसको इसी तरीके से बना के रेडी कर लेते हैं। तो दोस्तों ये Pizza puff हमारा बन के रेडी हो चुका है। तो ये देखिए कितना हमारा Pizza puff बढ़िया बन के रेडी हुआ है। ये देखिए देखने में काफ़ी बढ़िया लग रहा है। गर्मा गर्म हमारा Pizza puff देखिए सभी को हमने इसी तरीके से बना के रेडी कर लिया है। तो ये देखिए अगर मैं दिखाऊं, ये देखिए देखने में काफ़ी बढ़िया लग रहा है ये। दोस्तों अगर आप सभी को मेरी ये वीडियो रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा शेयर ज़रूर करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप सभी को ये Pizza puff की रेसिपी कैसी लगी है। धन्यवाद, फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.